Ambala में एक बार फिर से गृह मंत्री अनिल विज द्वारा जनता का दरबार लगाया गया है, जहां प्रदेश से हजारों की संख्या में आए लोग अपनी फरियाद लेकर जनता दरबार में पहुंचे। इस मौके पर फरियादियों ने अपनी समस्याओं को गृह मंत्री के सामने रखा, जिस पर गृह मंत्री ने तुरंत संज्ञान लेते हुए अधिकारियों को उनके समाधान के निर्देश दिए। अनिल विज ने इस मौके पर झज्जर के एसपी को कार्रवाई न करने को लेकर जमकर फटकार भी लगाई। वहीं मीडिया से बातचीत में उन्होंने जनता के दरबार में कुछ बदलाव करने की बात कही है। उन्होंने कहा, अब जो भी फरियादी 1 बजे तक दरबार में पहुंचेगा, सिर्फ उनकी ही समस्याएं सुनी जाएंगी।
हम उन सबको सुनेंगे। अब हमने समय सीमा तय कर दी कि जो 1 बजे तक आएंगे उनको सुनेंगे, फिर चाहे सारी रात लगे, जो 1 बजे तक अंदर आ जाते हैं, क्योंकि फिर सारी रात चलता रहता है, वो ठीक नहीं है सिलसिला।
गौर हो कि हरियाणा में पंचायती राज और नगर परिषद के चुनाव के चलते आचार संहिता लगाई गई थी, जिसके चलते जनता दरबार को भी स्थगित कर दिया गया था। वहीं अब आचार संहिता खत्म होने के बाद एक बार फिर से जनता के दरबार में आम लोगों की समस्याओं को सुना जाएगा। punjab kesari टीवी के लिए अंबाला से कृष्ण बाली की रिपोर्ट।